हेलो दोस्तों, नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आप सारे लोगों का आपके अपने चैनल Aspirants Live पे। आज की क्लास में हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं एनालॉजी के बहुत सारे प्रश्न, साथ में सिर्फ प्रश्न ही नहीं, हम लोग बहुत सारे कंसेप्ट को भी सीखने वाले हैं। और ये जो क्लास है आपका Bihar Civil Court के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और टॉप टेन सवाल आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। देखो भाई, टॉप टेन सवाल कहने का मतलब है कि जो आपका इंपॉर्टेंट सवाल है, हम लोग सवाल को रिपीट मोड पे नहीं डालेंगे, एमसीक्यू बेस्ड नहीं करने वाले हैं। हम लोग जितना भी सवाल करेंगे वो सारा का सारा टाइप्स वाइज अलग अलग सवाल आपका होने वाला है, है ना। अब देखना यहाँ पे कि क्वेश्चंस का जो लेवल होता है ना एग्जामिनेशन में, बहुत डिफिकल्ट लेवल पूछा जाता है, तो हम लोगों को बिल्कुल बहुत अच्छे तरीके से कंसेप्ट भी सीखना पड़ेगा। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा और फटाफट से एक बार चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। इस क्लास का पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देके रखा है, तो वहां से आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। देखिए आज के क्लास में हम लोग बिल्कुल बेसिक से चलेंगे कि सर किस तरीके से हमारा सब कुछ अरेंजमेंट होगा एनालॉजी का, और एनालॉजी आपका होता क्या है। सबसे पहले तो दिमाग में ये सवाल चलेगा कि सर एनालॉजी हमारा क्या होता है। एनालॉजी का मतलब होता है सादृश्यता। इसमें बहुत सारे टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस हमारे पास होते हैं, उन सारे टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। उससे पहले मैं एक बात आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि ये जो सर नंबर दिया गया है आपका seven four eight one nine eight five double six nine, इस पे हम लोग एक छोटा सा अभियान चला रहे हैं जिसमें आपका क्लर्क का, प्यून का और कोर्ट रीडर के मेंस का एग्जाम जल्दी लेने का। तो एक बार सारे लोग जल्दी से इस नंबर पे मैसेज कर दीजिएगा और किनका कौन सा एग्जाम है ये भी आपको मैसेज करना पड़ेगा, ठीक है। देखो मैंने जो क्वेश्चंस आज बनाया है ये पूरा का पूरा पहला क्वेश्चन, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ये सारा क्वेश्चंस आज हम आपको बताने वाले हैं। और सब जो क्वेश्चंस है अलग अलग टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस है। क्वेश्चंस हम लोगों को नहीं सीखना, हम लोगों को सीखना है उसका जो टाइप्स जो होता है ना वो ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। पेड क्लासेस हमारी चल रही है, चाहे वो आप कोर्ट रीडर मेंस के बारे में बात कर लो या फिर आप बात कर लो क्लर्क और प्यून के बारे में। देखो ये जो डिस्क्रिप्टिव जो आपका पेपर होता है इंग्लिश का, जो डिस्क्रिप्टिव पेपर होता है काफी इंपॉर्टेंट होता है, हिंदी में हो चाहे इंग्लिश में हो, बाकी सारा सब्जेक्ट आप आप कवर कर लेते हो, लेकिन क्वेश्चंस का लेवल देखने के बाद लगता है कि सर थोड़ा सा टफ हो जाता है, तो थोड़ा सा और पढ़ना पड़ेगा, साथ में रिविजन करना पड़ेगा। उसी के लिए हमारा बैच है, आप इस बैच को परचेज कर सकते हैं। नीचे कमेंट बॉक्स में आपका दिया गया है लिंक और साथ में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका लिंक दिया गया है, ठीक है। ज्यादा जानकारी के लिए हमारे नंबर पे कॉल कर सकते हैं, जो नंबर मैंने यहाँ आपको लिखा है। आइए अब हम लोग चलते हैं आज के सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर पे। जो इंपॉर्टेंट आपका चैप्टर है उसको हम लोग कहते हैं एनालॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? एनालॉजी कहते हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट है।
अब किसी भी चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले, किसी भी चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले हम लोग उसके टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस के बारे में जानते हैं कि सर कितने तरीके के क्वेश्चंस हमसे इस चैप्टर में पूछे जा सकते हैं। तो पहला जो हमारा टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस है, अगर नोट करते चलिएगा तो काफी बेहतरीन सवाल हो जाएगा और ये सवाल कंसेप्ट के साथ और ज्यादा बवाल हो जाएगा। ठीक है, टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस के बारे में बात करते हैं तो टाइप्स ऑफ क्वेश्चन जो हमारा पहला होता है जो नंबर बेस्ड होता है, क्या होता है? जो आपका नंबर बेस्ड सवाल होता है। और जो दूसरा हमारा टाइप होता है जिसको हम लोग कहते हैं लेटर बेस्ड कहते हैं, क्या कहते हैं? लेटर बेस्ड कहते हैं। और जो तीसरा होता है वो सिमिलर, सिमिलर एनालॉजी बेस्ड आपका सवाल होता है। एक एक करके मैं सारे के बारे में डिस्कस करने वाला हूं। चौथा जो हमारा होता है वो आपका ग्रुप बेस्ड होता है। ठीक है, देखो हल्के में मत लेना इस चैप्टर को, ये चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और वीवीआई आप सारे लोगों के लिए होने वाला है, इसलिए हल्के में मत लेना भाई, हल्के में मत लेना। ठीक है, तो अभी जो हम लोग पढ़ेंगे वो टोटल आपका नंबर बेस्ड का पूरा का पूरा सवाल और पूरा का पूरा कंसेप्ट पढ़ने वाले। ठीक है, दूसरा जो हमारा है इसमें आपको लेटर बेस्ड भी पढ़ना है, सिमिलर एनालॉजी भी पढ़ना है, ग्रुप बेस्ड भी आपको पढ़ना पड़ेगा। ध्यान से सुनिएगा, अगर हम लोग नंबर बेस्ड के बारे में बात करें तो आपको क्या-क्या चीज ज्यादा इंपॉर्टेंट याद रखना पड़ेगा नंबर वाला एनालॉजी बनाने के लिए। सबसे पहले आपको 1 से लेके 20 या 25 तक का आपको स्क्वायर याद होना चाहिए। लिखते चलना मेरे भाई, स्क्वायर याद होना चाहिए। 1 से लेके 20 तक का आपको क्यूब याद होना चाहिए और उससे भी जरूरी बात है कि 1 से लेके 30 तक का आपको टेबल क्या होना चाहिए, एकदम टंग पे होना चाहिए। टेबल क्या होना चाहिए भैया, एकदम टंग पे होना चाहिए। मतलब टेबल कोई पूछे कि 18 पच्चे व्हाट, तो आप बता देना आंसर। 19 पच्चे क्या होगा ये आप बता दोगे। 17 छक्का क्या होगा आप बता दोगे। ठीक है, तो इस तरीके से टेबल याद होना चाहिए, क्यूब आपको याद होना चाहिए, स्क्वायर याद होना चाहिए। और साथ में एक हमारा बॉडमास का रूल होता है जो सबको पता है, इससे हमारा कैलकुलेशन बहुत ज्यादा फास्ट हो जाएगा और एक सटीक तरीके से हमारा कोई भी क्वेश्चंस बन जाएगा, है ना। अब तुम यहाँ देखोगे बी फोर ब्रैकेट होगा, ओ फोर ऑफ होगा, डी फोर डिवाइड होगा, M for multiply, A for add और एस फोर सब्सट्रैक्ट होने वाला है। तो ये चार चीज आपको नंबर वाले सवाल में याद रखना पड़ेगा, दूसरा कोई सॉल्यूशन नहीं है। उसके बाद भी जो हम आज टाइप्स ऑफ क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं उसका भी ध्यान रखना पड़ेगा, तभी आपसे क्वेश्चंस बनेगा। ठीक है, अच्छा अगर हम लोग बात कर ले यहाँ एल, ये लेटर बेस्ड के बारे में, तो लेटर बेस्ड में दो तीन चीज काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला आपका पोजीशंस ऑफ लेटर है।
पहला आपका क्या है, पोजीशंस ऑफ लेटर दिया गया है भैया, ठीक है। दूसरा आपका क्या है, अपोजिट लेटर हो जाएगा। पोजीशंस ऑफ लेटर समझ रहे हो क्या, मतलब ए बी सी डी जो दिया रहता है, यहाँ पे जो ए बी सी डी दिया रहेगा है ना, इसका पोजीशन ए का पोजीशन वन है, बी का दो है, सी का थ्री है, डी का क्या है चार है। इस तरीके से पूरा का पूरा पोजीशंस ऑफ लेटर आपको क्या करना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा। खैर मैंने बहुत सारा तरीका बताया जिसमें आपको याद नहीं करना पड़ेगा। रात में नौ बजे वाली क्लास अगर कंटिन्यू करोगे तो एक एक करके सारा का सारा टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस और जितने भी एमसीक्यू कंसेप्ट के साथ होते हैं हम लोग वहां पर डिस्कस करते हैं डेली रात नौ बजे यूट्यूब पे, ठीक है। ये हो गया आपका दो टाइप, आप समझ गए। तीसरा टाइप क्या है, सिमिलर एनालॉगी आपका बेस्ड है। इसके कहने का मतलब है कि आपका एक स्टेटमेंट दिया जाएगा, मतलब कथन दिया जाएगा, और कथन के बाद क्या होगा, कथन के बाद क्या होगा भाई, एक पैटर्न आपको देखना पड़ेगा कि सर कथन वाले में क्या पैटर्न दिया गया है, और नीचे जो हमारा क्वेश्चंस होने वाला है, क्वेश्चंस को हम लोग ऑप्शन भी कह सकते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन में सेम सेम पैटर्न आपका मिलना चाहिए और वही ऑप्शन हमारे क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, वही ऑप्शन हमारे क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो स्टेटमेंट देगा, पैटर्न पकड़ना है, पैटर्न पकड़ के जिस ऑप्शन में वो सेम पैटर्न है वही हम लोग क्या करने वाले हैं यहाँ पे अरेंज कर देंगे, ठीक है। ग्रुप बेस्ड जो होता है ये थोड़ा सा टफ होता है, इसमें आपका नंबर प्लस अल्फाबेट का सारा का सारा सवाल आपसे पूछा जाता है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट आपका ये चैप्टर होने वाला है, ठीक है। तो इतना अगर समझ में आया तो ठीक है, नहीं तो स्क्रीनशॉट ले लो, बाद में भी देख सकते हो, कोई परेशानी नहीं होने वाला है। हम लोग आराम से चलेंगे। देखो भाई, फेसबुक इंस्टा का जो रील्स देखते हैं, अगर वो सोचेंगे कि सर तीस सेकंड में एक क्वेश्चन बना के निकल जाए, तब पॉसिबल नहीं है। आपको बेसिक से सीखना पड़ेगा। आप जब तक नहीं सीखोगे, मेहनत नहीं करोगे, तो कोई सिखाने वाला नहीं है आपके पास। इतना लिख के रख लो, आपको देखना पड़ेगा, आपको खुद से उसका पैटर्न, कंसेप्ट, बेसिक क्या है, ये सारा का सारा आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, ये तो हो गया हमारा। अब हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग क्वेश्चंस पे आते हैं। क्वेश्चंस हमारा क्या लिखा है, जरा ध्यान देना। आपका निर्देश इंस्ट्रक्शन ऊपर ये वाला पढ़ के बनाना काफी इंपॉर्टेंट होता है। लिखा है निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में चिन्ह आपका दिया गया है के बाईं ओर दो संख्या, मतलब ये जो आपका सिंबल है इसके बाईं ओर पहला संख्या दूसरा संख्या दिया गया है, जो कि किसी न किसी प्रकार से आपस में संबंधित है, मतलब कोई ना कोई रिलेशन बनाता है, मतलब किसी न किसी तरीके से उस दोनों का रिलेशन बनता है। अब जब ये वाला रिलेशन आपको पता चल जाएगा तो ये वाला आपको बता देना है, करना तो कुछ है ही नहीं। मतलब जिस तरीके से ये संख्या इससे संबंधित है उसी तरीके से अगला वाला संख्या इससे कैसे संबंधित होगा आपको बताना है। तो सबसे पहले हम लोगों को ध्यान देना पड़ेगा, छह और ये चौबीस लिखा है, फिर ये पांच लिखा है और नेक्स्ट वाले में क्या लिखा है आपको देखना पड़ेगा, ठीक है।
वीडियो अगर भाई एक बात आप आपसे बोलना चाहते हैं, वीडियो अगर पसंद आ रहा हो, कंसेप्ट समझ में आ रहा होगा तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और एक बार वीडियो में कमेंट करना नहीं भूलिएगा। वीडियो में कमेंट करिएगा सर कैसा क्लास लगा, नेक्स्ट चैप्टर आप क्या चाहते हैं, क्या परेशानी है आपके पास, कमेंट में रिप्लाई मैं जरूर करता हूं, हर एक वीडियो में मैं रिप्लाई करता हूं, ठीक है। तो ये देखो कि 6 से 24 कैसे गया, तो हमेशा छोटा नंबर, मतलब हमेशा स्मॉल नंबर से स्टार्ट करेंगे। क्या करेंगे, हमेशा छोटा नंबर से स्टार्ट करेंगे, छोटा नंबर से स्टार्ट करेंगे। अब छोटा जो नंबर होने वाला है वो कौन सा नंबर होगा ये आपको देखना है। छोटा नंबर, छोटा नंबर से कहाँ जाएंगे बोलो गुरुजी भैया, बार बड़ा नंबर की ओर जाएंगे। क्या करेंगे, बड़ा नंबर की ओर जाएंगे। देखो छोटा से बड़ा नंबर की ओर जाना है। अब बोलोगे सर ये बाएं में है और यहाँ ये दाएं में हो जाएगा। अब मान लो छोटा नंबर ये 24 और ये आपका 6 रहे तो हम लोग दाएं से बाएं आएंगे, लेकिन जब भी जाएंगे तो छोटे से बड़े वाले नंबर की ओर जाएंगे, बड़ा से छोटा नहीं जाएंगे। हम लोगों को क्वेश्चन बनाना है ना, फंसाना थोड़ी है, तो बनाने के लिए हम लोग छोटा से बड़ा नंबर की ओर जाने वाले, ठीक है, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पे क्या किया गया है, जरा ध्यान से देख लेंगे तो समझ में आ जाएगा, पूरा का पूरा परेशानी दूर हो जाएगा हम लोगों का। यहां लिखा है छह, अगर छह और ये चौबीस लिखा है तो छह से चौबीस जाने के लिए हम लोग सबसे आसान तरीका अपनाएंगे। छह चक कितना हो जाएगा चौबीस, छह को चार से गुना करोगे चौबीस हो जाएगा। तो ये पैटर्न अगर समझ में आ गया है तो इतना आसान पैटर्न हो सकता है कि ऑप्शन में नहीं हो, ऐसा भी पॉसिबिलिटी है कि आपके ऑप्शन में अगर तुम गुना करोगे छह को चार से तो चौबीस आ गया, अगर पांच को चार से करोगे तो हो सकता है बीस आपके ऑप्शन में नहीं है, लेकिन यहाँ है तो आंसर हम लोग टेक आउट कर देंगे, यही हमारा सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि सबसे आसान चीज सबसे पहले दिखता है, सबसे आसान चीज हमारा सबसे पहले दिखता है। तो ये जो हम लोग यहाँ पे करेंगे तो ये सही है। मान लो अगर 20 नहीं होगा तो कुछ और ट्रिक लगाएंगे, कुछ और ट्रिक लगाने वाले हैं, बहुत सारा तरीका है। यहाँ पे मान लो कि ये 6 दिया गया और ये 24 दिया गया तो कुछ और तरीका हो सकता है। 6 में से एक गया आपका कितना हो जाएगा 5, और 5 को 4 से गुना करेगा तो 20 हो जाएगा, और 20 में 4 जोड़ेगा तो 24 हो जाएगा। तो ऐसे करके भी पैटर्न, तो जितना सारा पैटर्न है दिमाग का सारा नट बोल्ट खोल के रखना पड़ेगा, बॉडमास देखना पड़ेगा, आपका कैलकुलेशन फास्ट होना चाहिए। आ जाइए अगले वाले सवाल पे आते हैं। अगला वाला सवाल हमारा क्या है, लिखा है क्या कि निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में चिन्ह के बाईं ओर, बात एकदम सेम सेम बात है जो हमारा पहला वाला क्वेश्चन में लिखा था, एकदम सेम सेम बात लिखा गया है। लिखा है ग्यारह सत्रह उन्नीस और आगे वाला पूछ रहा तो बोले गुरुजी ये ग्यारह और सत्रह लिखा है और ये उन्नीस लिखा है, तो नेक्स्ट वाला क्या होगा, ये सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, इसका पैटर्न पकड़ना पड़ेगा। ये जब हमारा पैटर्न एक बार पकड़ में आ जाएगा कि भैया किस तरीके से इसको अरेंज किया गया, कैसे इसको बनाया गया है, और जब बनाने का तरीका पता हो जाएगा तो वही चीज फोटोकॉपी हम लोग अगले वाले पे कर देंगे।
वही करेंगे ना, तो फोटोकॉपी हम लोग अगले बारे पे करेंगे। अब देखो ग्यारह जो है वो प्राइम नंबर है, ग्यारह और आपका तेरह होता है, फिर आपका सत्रह होता है, है ना। मतलब ऐसा कोई नंबर, ऐसा कोई नंबर ऑड नंबर जिसको कहते हैं, ऐसा कोई नंबर प्राइम ऑड नंबर कि जो खुद से डिविजिबल हो और आपका एक से डिविजिबल हो, ठीक है। तो यहाँ देखो ग्यारह भी ग्यारह से डिविजिबल है और एक से आपका डिविजिबल है, तेरह भी आपका एक से डिविजिबल है और फिर तेरह से डिविजिबल है, सत्रह भी आपका एक से डिविजिबल है, सत्रह से डिविजिबल है, मतलब विभाजित हो जाएगा। लेकिन ग्यारह के बाद लिखा कितना, सत्रह, मतलब तेरह को हटा दिया। अब उन्नीस के बाद हमारा यहाँ पे क्या आएगा, तेईस आएगा, तेईस आएगा, और तेईस के बाद क्या आएगा हमारा, उनतीस आने वाला है, तो तेईस को हटा देगा तो उन्नीस से हमारा क्या हो जाएगा, उनतीस हमारा सही आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है, बातें समझ में आ रही है। आ जाइए अगले वाले सवाल की ओर। अगला वाला सवाल हमारा क्या कह रहा है कि तीन से सत्ताईस गया है, वैसे ही चार से आगे वाला प्रश्न क्या कह रहा है भैया, तो तीन से क्या करेगा, सत्ताईस जाएगा, और यहाँ चार से हम लोग का पूछ रहा है कि ये हमारा क्या हो जाएगा। अब देखो यहाँ अगर करेंगे तो तुम लोगों के मन में हमेशा सवाल चलेगा, सर तीन से सत्ताईस मतलब तीन का क्या क्या यहाँ पे कर देगा, तीन का यहाँ पे क्यूब कर देगा, तो तीन का क्यूब कितना होता है, सत्ताईस होता है। अच्छा, उसी तरीके से अगर चार का क्यूब करेगा तो चार चौक सोलह, सोलह चौका कितना होगा, चौसठ, और चौसठ ऑप्शन में है तो यही हमारे क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, बात यार समझ में बहुत आसान सा सवाल है, लेकिन बहुत मैटर करता है कि हम लोग स्टार्टिंग से कंसेप्ट से इसको पढ़ें। धीरे धीरे सवाल का लेवल मैं टफ करता जा रहा हूं, तुम जरा ध्यान से देखना। लिखा है बारह, तीस और ये आपका बीस लिखा है, फिर आपका वाट लिखा है। ये बारह लिखा और ये तीस लिखा है, तो बारह और तीस का क्या कनेक्शन हो सकता है? हो सकता है कि बारह से तीस रिलेशन रखता हो, या फिर बारह अलग रिलेशन रखता हो और तीन आपका अलग रिलेशन रखता हो, ऐसा भी तो पॉसिबल है ना। तब ये पकड़ेंगे कैसे हम लोग, तो यहाँ देखेंगे सर ये बारह लिखा है तो पहले हम लोग तीन का स्क्वायर कर लेंगे, तो तीन का स्क्वायर नौ, और जितना का स्क्वायर किए हैं वो भी हम लोग यहाँ पे जोड़ सकते हैं, तो ये क्या हो जाएगा बारह। ठीक है, दूसरा क्या होगा सर, ये आपका जो तीस लिखा है वो कैसे लिखा है, तो यहाँ अगर पांच का स्क्वायर करेंगे तो पांच का स्क्वायर पच्चीस होगा, प्लस में पांच करेंगे तो हमारा ये कितना हो जाएगा तीस। मतलब जितना नंबर का स्क्वायर कर रहा है वही नंबर बाद में जोड़ दे रहा है, है ना, जितना नंबर का स्क्वायर कर रहा है वही नंबर क्या कर रहा है बाद में जोड़ दे रहा है। अब जब नंबर बाद में यहाँ पे जोड़ देगा तो तीन और पांच का डिफरेंस कितना का बोलोगे सर, दो का डिफरेंस, दो आपका प्लस किया गया है। अब आ जाइए बीस वाले में, ये बीस लिखा है और आपसे पूछा है यहाँ पे क्या होगा, तो बीस का मतलब चार का स्क्वायर सोलह और चार जिसका स्क्वायर है वही जोड़ेगा, ये बीस हो जाएगा। अच्छा, अब क्या है कि चार से आगे वाले में दो जोड़ेगा, क्योंकि यहाँ तीन से आगे वाले में कितना जोड़ा था, पांच जोड़ा था, ठीक है। तो चार से आगे वाले में दो जोड़ेगा, तब यहाँ पे कितना छह होगा और छह का स्क्वायर आपका कितना हो जाएगा, छत्तीस, और छत्तीस में छह को जोड़ेगा तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, बयालीस। ऐसा ऐसा क्वेश्चन से भी मुलाकात होगा, मुलाकात तो होना है, ठीक है, पढ़ना तो पड़ेगा, आपको देखना तो पड़ेगा कि किस तरीके से सारा क्वेश्चंस बनाया जाएगा। आ जाइए अगले वाले सवाल पे। अगला वाला सवाल हमारा कह रहा है कि सर तीन और दस का जो रिलेशन है वही रिलेशन आठ और नेक्स्ट वाला का होगा तो क्या होगा, ये आपसे पूछा गया। ऑप्शन भी आपके सामने, क्वेश्चन भी आपके सामने, ठीक है। समझ में आ रहा होगा तो एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, एकदम दिल गार्डन गार्डन हो जाता है, दिल गदगद हो जाता है, है ना। चलिए, अब तीन से यहाँ दस लाया है, तो तीन से दस लाया है तो बोलोगे गुरुजी एक काम करो ना, तीन का ये क्यूब, क्यूब तो नहीं, तीन का स्क्वायर कर दो नौ और प्लस में एक जोड़ दो तो दस होगा। यही तो पैटर्न है, लेकिन आगे भी तो पैटर्न फॉलो होना चाहिए ना। अब आठ का स्क्वायर करेंगे चौसठ, चौसठ में एक जोड़ेंगे पैंसठ। कहीं ऑप्शन में है? है कहीं ऑप्शन में? बोलोगे नहीं है, तो ये वाला पैटर्न गलत हो गया आपका। अब करना कैसे पड़ेगा, तीन यहां लिखा है तो दो का स्क्वायर कर दो, दूसरा तरीका लगा, दो का स्क्वायर करोगे तो चार होगा, चार में एक जाएगा तो कितना होगा, तीन। आ जाइए दस वाले पे, तीन का स्क्वायर करेंगे तो ये नौ होगा, नौ में एक जोड़ेंगे तो दस होगा। तो पहले दो का स्क्वायर किया, एक घटाया तो पहला वाला नंबर लाया, फिर दूसरे वाले में एक जोड़ा है, यहां से यहां लाया है तो एक आपका जोड़ा है, एक जोड़ा है तो तीन का स्क्वायर किया और एक जोड़ दिया, मतलब पहले वाले में एक घटाया, बाद वाले में एक जोड़ा है। यहां अगर आते हैं हम लोग आठ वाले में आएंगे तो तीन का स्क्वायर करेगा बराबर नौ होगा, माइनस एक करेगा तो आठ होगा। अब तीन के बाद कितना का करेगा, चार का स्क्वायर करेगा सोलह, और सोलह में एक जोड़ेगा तो कितना हो जाएगा, सत्रह। ये सवाल है, ये सवाल है जिसमें दम होता है। बेसिक से सीख रहे हैं, आगे वाला जो क्वेश्चन है हम लोग आगे भी कंप्लीट करेंगे, कोई इशू नहीं होगा। आगे का अगर नेक्स्ट क्लास भी चाहिए तो एक बार कमेंट करना कि सर पार्ट टू भी बना दीजिए, हम बना देंगे, हमको कोई परेशानी नहीं, जैसा आप कहोगे वैसा ही करेंगे, ठीक है। आ जाइए अगले वाले सवाल पे। अगला वाला सवाल हमारा क्या कह रहा है, लिखा है तेरह और उन्नीस फिर इकतीस लिखा है। तुम एक बात बताना, अभी जस्ट हम लोग विषम संख्या वाले पे आए थे, प्राइम ऑड नंबर वाले पे आए थे, तेरह और ये उन्नीस है, फिर आपका क्या बोला है, इकतीस हो जाएगा। ठीक है, तो तेरह के बाद हमारे पास क्या आएगा, सत्रह, और सत्रह के बाद क्या आएगा, उन्नीस। फिर से एक छोड़ा है तो तेरह के बाद उन्नीस लाया है। लेकिन तुम एक बात कहोगे कि सर ये तो पहले वाला चाहिए हमको, बाद वाला तो नहीं चाहिए। अगर बाद वाला चाहिए होता तो हम लोग इससे बड़ा नंबर लेते, पहले वाला चाहिए तो हम लोग कम नंबर लेंगे। बोलो हाँ या ना। ठीक है, तो पहले वाला तो इकतीस से पहले क्या आएगा, अगर देखोगे तो यहाँ पे उनतीस आएगा, उनतीस को छोड़ेगा तो फिर क्या आएगा, तेईस आएगा। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, तेईस। ऐसा नंबर ही ढूंढना है जो एक से विभाजित हो और खुद से विभाजित हो, है ना। चलिए नेक्स्ट वाले सवाल पे चलते हैं। नेक्स्ट वाला जो हमारा सवाल है, लिखा अड़तालीस एक सौ बाईस एक सौ अड़सठ लिखा। क्या लिखा है, अड़तालीस एक सौ बाईस और फिर क्या लिखा है, एक सौ अड़सठ लिखा है, और ये हमारा यहाँ क्लियर है, कोई परेशानी नहीं है। अब अड़तालीस कैसे लिखा है, तो अड़तालीस मैंने कहा था ना कि सर स्क्वायर याद कर लो भाई, क्यूब याद कर लो, टेबल याद कर लो, बॉडमास याद कर लो। ठीक है, अड़तालीस किसके नजदीक है, बोलोगे उनचास के नजदीक है। उनचास किसका स्क्वायर है, सात का स्क्वायर है। सात का स्क्वायर उनचास माइनस एक करेंगे तो क्या आएगा, अड़तालीस। ठीक है, एक सौ बाईस ग्यारह के स्क्वायर के नजदीक है, एक सौ इक्कीस प्लस में एक बराबर क्या होगा, एक सौ। क्लियर है, कोई परेशानी नहीं। आगे चलते हैं, एक सौ अड़सठ जो लिखा गया है, तेरह का स्क्वायर बराबर एक सौ उनहत्तर माइनस वन करेंगे तो एक सौ अड़सठ होगा। ठीक है, अब सात और ग्यारह में चार जोड़ा है, यहां भी तो जोड़ा है ना, तो वहां भी जोड़ेंगे, यहां भी जोड़ा है। नेक्स्ट स्टेप मतलब अगला पद ज्ञात करने के लिए जोड़ा है चार, तो तेरह में हम लोग क्या करेंगे, चार जोड़ लेंगे तो सत्रह होगा। सत्रह का स्क्वायर टू एटी नाइन होता है और टू एटी नाइन में हम लोग एक माइनस करेंगे, जैसे कि यहाँ क्या किया है, सॉरी पहले वाले में माइनस दूसरे वाले में प्लस किया है ना, तो प्लस कर दो ना, दो सौ नब्बे हो जाएगा। देखो फंसाने के लिए दोनों ऑप्शन देके रखा है, एक माइनस वाला भी और एक प्लस वाला भी ऑप्शन देके रखा है, तो दोनों पे आपको ध्यान देना पड़ेगा। ठीक है, आ जाइए अगले वाले सवाल की ओर। अगला वाला सवाल है छह दो और नेक्स्ट वाला आपको फाइंड आउट करना है आठ के बाद क्या होगा। छह और दो का कोई रिलेशन नहीं बन रहा है। अगर दो तिहाई छह करेंगे तो यहाँ तो कोई आठ तीन के टेबल में आना चाहिए ना, तीन बार में आना चाहिए, लेकिन आया नहीं है क्योंकि ऑप्शन में है ही नहीं। एक को तीन से गुना करेंगे तीन आएगा, तीन को तीन से गुना करेंगे नौ आएगा, सात को तीन से गुना करेंगे इक्कीस आएगा, पांच को तीन से गुना करेंगे पंद्रह आएगा, आठ नहीं आएगा। तो आठ नहीं आएगा तो फॉर्मूला गलत हो गया। अच्छा, अगर यहाँ छह में से दो घटाएंगे तो कितना, चार, और फिर दो से डिवाइड कर देंगे तो यहाँ कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। अच्छा, अगर आठ में से हम लोग यहाँ पे दो घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, छः, और छः में से दो, छः, छः को दो से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन। मतलब इस क्वेश्चन का जो हमारा आंसर होने वाला है वह आपका तीन होने वाला है। इस क्वेश्चन का जो आंसर होने वाला है वो कितना होने वाला है आपका, तीन होने वाला है। तो कोई ज्यादा इशू नहीं है, बहुत आसान सा सवाल है। आ जाइए अगले वाले सवाल की ओर। अगला वाला सवाल हमारा क्या कह रहा है, ये लिखा अठारह और ये लिखा बावन, फिर लिखा बारह, फिर लिखा वन। तो अठारह को अगर तीन से गुणा करेंगे, मैंने बोला था ना सर एक से लेके बीस तक का टेबल आपको याद करना है, ठीक है। तो अठारह को तीन से गुना करेंगे तो चौवन माइनस दो बराबर कितना होगा, बावन होगा। बारह को तीन से गुना करेंगे तो बारह तीन छत्तीस होगा, माइनस दो बराबर कितना होगा, चौंतीस होगा, और यही ऑप्शन में दे के रखा है। क्लियर है, समझ में आ रहा है। दूसरा सवाल आ जाइए। दूसरा सवाल लिखा है ये आठ और ये नौ लिखा है, फिर आपका चौसठ लिखा है, फिर आपका वाट लिखा है। आठ कैसे लाया, आठ कैसे लाया, दो का क्यूब किया, तीन का स्क्वायर किया, पहले वाले का क्यूब दूसरे वाले का स्क्वायर कर रहा है। तो पहले वाले का क्यूब करेगा तो चार का क्यूब यहाँ करेगा, नेक्स्ट वाले में क्या करेगा, पांच का स्क्वायर करेगा, तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, पच्चीस। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आया, कोई इशू नहीं है। आ जाइए अगले वाले सवाल पे। हमारा सवाल आज तक का यही था, ठीक है। अगर आपको नेक्स्ट वीडियो भी चाहिए तो एक बार कमेंट करके बताइएगा कि सर नेक्स्ट वीडियो भी एक बार करा दो। देखो बहुत सारा इंपॉर्टेंट सवाल है। खैर रात में नौ बजे तो हम लोग सारे सवाल के साथ मिलते ही हैं, लेकिन ये दस सवाल जो था, मैंने जो टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस आपको बताए, जो तरीका बताया बनाने का, वो आप पहले क्लियर कर लो। एक से लेके पच्चीस तीस तक का आप स्क्वायर याद कर लो, एक से लेके बीस तक का क्यूब याद कर लो, एक से लेके पच्चीस तक का टेबल याद कर लो, टेबल याद करने के बाद बॉडमास क्लियर कर लो, है ना। ये सारा कुछ कैलकुलेशन आपके दिमाग में फिट होना चाहिए। ये हमारा नंबर का एनालॉजी था। अगर आप कहोगे तो हम लोग वर्ड का भी एनालॉजी लेकर आएंगे, सिमिलर भी लेकर आएंगे, और साथ में हमारा जो रात का नौ बजे वाला क्लास चलता है उसको ज्वाइन करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, लाइव चलता है। और ये जो कोर्स है इसमें आपका पूरा का पूरा मैं एक बार फिर से बता देना चाहता हूँ, इसमें जो है आपका ये इंग्लिश आपको हिंदी, जीएस, रीजनिंग, मैथ्स और कंप्यूटर भी आपको इस पूरे के पूरे पैकेज में आपको मिल रहा है। जो क्लर्क, प्यून और कोर्ट रीडर का आपका जो एग्जाम होगा, मेंस का, रीडर का मेंस का होगा, क्लर्क प्यून का पीटी का होने वाला है, उसमें भी प्यून का आपका पीटी हो जाएगा। तो वहां भी हम लोग क्या कर सकते हैं, अपने एग्जाम को बहुत ज्यादा मजबूत बना सकते हैं। क्लासेज आपकी ऑलरेडी चल रही है, ठीक है। तो हम लोग मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वाले वीडियो में। और उससे पहले एक बात और भाई, इस नंबर पे मैसेज करके जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा, ठीक है। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद।